तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कैसे आप लोग अबू धाबी के अंदर फाइनल ट्राई की जो डेट है उसको कैसे आप लोग चेंज कर सकते हैं। इससे पहले मैंने वीडियो बनाई थी जिसमें मैंने आपको सिखाया था कि कैसे आप लोग फाइनल ट्राई के लिए जो है बुक कर सकते हैं, अपनी फाइनल ट्राई जो है आप कैसे जो है डेट जो है उसकी बुक कर सकते हैं। आज की वीडियो में इंशाल्लाह हमको सिखाऊंगा कैसे आप लोग जो है उसकी डेट चेंज कर सकते हैं। आपने फाइनल ट्राई बुक की, आपको डेट बहुत आगे मिल गई है या बहुत पहले मिल गई है तो आप लोग उसको चेंज करना चाहते हैं तो कैसे कर सकते हैं, आज की इस वीडियो मुकम्मल तफसील के साथ आपको मैं बताने वाला हूँ। वीडियो को मुकम्मल लास्ट तक देखना है, कोई भी स्टेप मिस नहीं करना। वीडियो की तरफ चलते हैं। वीडियो की तरफ जाने से पहले अपने बाइक का नाम भी जान लीजिए। मेरा नाम है अब्दुल रऊफ और आप देख रहे हैं interesting channel Rauf Kashmiri. Channel पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, साथ बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि मजीद इस तरह की नई वीडियोस की अपडेट आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स चलें चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर, चेक करते हैं कैसे हम लोग जो है अपनी फाइनल ट्राई की जो डेट है उसको कैसे हम लोग चेंज कर सकते हैं।
स्क्रीन के ऊपर आ चुके हैं। सबसे पहले आपने करना क्या है, आपने अपने प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपने यहाँ पे एक एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। अगर आपके पास आईफोन है तो आपने अपना ऐप स्टोर ओपन करना है और यहाँ पर आपने लिख लेना है एम ओ आई, ये लिखकर आपने सर्च कर लेना है। उसके बाद आपने ये वाली जो एप्लीकेशन है इसको डाउनलोड कर लेना है। डाउनलोड करने के बाद आपने करना क्या है, इसको ओपन कर लेना है। इस एप्लीकेशन को डाउनलोड करने से पहले आपने ध्यान रखना है कि आपका यूएई पास का अकाउंट बनाओ, ठीक है, तो ही आप इस एप्लीकेशन को लॉगिन कर सकते हैं। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको नहीं पता कि यूएई पास का अकाउंट कैसे बनाते हैं तो उसके ऊपर मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाई हुई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जाके मेरी वो वीडियो देखकर अपना यूएई पास का अकाउंट बनाएं। उसके बाद आपने ये एप्लीकेशन डाउनलोड करनी है। एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आपने ओपन करना है। उसके बाद आपने यहाँ पर अपनी जो लैंग्वेज है वो सिलेक्ट कर लेनी है। मैं यहाँ पर इंग्लिश सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद आपने करना क्या है, आपने एप्लीकेशन को परमिशन वगैरह मांगेगी तो आपने वो दे देनी है, अलाउ अलाउ कर देना है, ओके। उसके बाद आपने करना क्या है, यहाँ पर स्किप कर देना है। स्किप करने के बाद आपके सामने ये एप्लीकेशन ओपन हो जाएगी। सबसे पहला काम आपने करना है इस एप्लीकेशन को लॉगिन करना है, ठीक है। यहाँ पर आपने करना क्या है, लॉगिन के ऊपर क्लिक करना है। लॉगिन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पर sign in with UAE pass, यहाँ पर आप लोग रजिस्टर भी कर सकते हैं। उसके ऊपर मैंने वीडियो बनाई हुई है, वो भी आप लोग देख सकते हैं। अगर आपके पास यूएई पास का अकाउंट नहीं बन रहा तो आप यहाँ पर रजिस्टर भी कर सकते हैं, लेकिन सबसे ईजी जो वे है वो यूएई पास ही है। आपने करना क्या है, यहाँ पर यूएई पास के ऊपर क्लिक करके अपना यूएई पास से साइन इन कर लेना है। साइन इन करने के बाद आपके सामने यहाँ पर बहुत सारे ऑप्शंस आ जाएंगे। आपने करना क्या है, आपने यहाँ पर सिंपल सा ढूंढ लेना है Change Try Date, ओके। अगर आपको यहाँ पर नहीं मिलता ना मोस्ट यूज़ के ऊपर, तो आपने करना क्या है, यहाँ पर सर्विस के ऊपर चले जाना है। सर्विस के ऊपर जाने के बाद यहाँ पर आपने नीचे आ जाना है। यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है Change Try Date, ओके। आपने इसके ऊपर क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक आप अपने ट्राई की जो डेट है उसको आगे कर सकते हैं, एक अपनी ट्राई की जो डेट है उसको आप लोग पीछे कर सकते हैं, ठीक है। आगे करने के लिए आपने करना है यहाँ पर पोस्टपोन के ऊपर क्लिक करना है। अगर आप लोग चाहते हैं कि आपकी डेट जो ट्राई की डेट है, फाइनल ट्राई की डेट बहुत ज़्यादा दूर है, तो आपने करना है यहाँ पर इसके ऊपर आपने क्लिक कर देना है, ठीक है। यहाँ पर आपने क्लिक करना है। उसके बाद आपके सामने जो है यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं there are no vehicle in this calendar. अभी जो है यहाँ पर कोई भी गाड़ी फ्री नहीं है तो मुझे कोई भी डेट जो है पहले नहीं मिल सकती। आपने चेक करते रहना है, जब भी कोई आपका पहले डेट आ जाएगी, कोई गाड़ी फ्री होगी तो वहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा उस डेट का। आपने वहाँ पर क्लिक करके अपना 300 पे करने हैं। पे करने के बाद आपकी जो डेट है वो आगे हो जाएगी। यहाँ पर एक बात और भी याद रखने वाली है, अगर आप लोग यही जो है पोस्टपोन टेस्ट डेट करते हैं टाइपिंग सेंटर वगैरह से तो वहाँ पर आपके 350 लगेंगे, ठीक है। आपने यहाँ पर ऑनलाइन करना है, आपके 50 दिरहम है वो बच जाएंगे, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पर एक और ऑप्शन होता है कि आप अपनी ट्राई की जो डेट है वो आगे करना चाहते हैं, या आपको अभी ड्राइविंग करनी नहीं आती या किसी और वजह से आप जो चाहते हैं कि आपकी ट्राई की जो डेट है वो थोड़ी आगे हो जाए, तो आपने करना है कि यहाँ पर पोस्टपोन टेस्ट डेट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे इसके ऊपर क्लिक करना है उसके बाद यहाँ पर आपकी कौन सी डेट को ट्राई है वो आपने यहाँ पर सेलेक्ट कर लेना है। सेलेक्ट करने के बाद आपने करना है यहाँ पर नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करेंगे यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर मेरी नेक्स्ट डेट आ चुकी है। अभी 11 थी, नेक्स्ट जो मुझे मिल रही है वो 24 मिल रही है। अगर अब मैं यहाँ पर यस करता हूँ तो मेरी जो डेट है वो ऑटोमेटिकली आगे हो जाएगी, ठीक है। लेकिन मैं यहाँ पर नहीं करना चाहता तो मैं यहाँ पर 9 के ऊपर क्लिक कर देता हूँ, ठीक है, क्योंकि मैं यहाँ पर अपनी डेट है जो वो आगे नहीं करना चाहता। सिर्फ आप लोगों को बताने के लिए मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। तो आपने यहाँ पर अपनी जो ट्राई की डेट है वो सिलेक्ट करनी है, उसके बाद नेक्स्ट करना है, उसके बाद आगे यस करना है, उसके बाद आपका जो प्रोसीजर है वो हो जाएगा, ठीक है। इतना सा काम है, इस तरह आसानी के साथ आप लोग जो अपनी ट्राई की डेट है वो चेंज कर सकते हैं। उम्मीद करूंगा आपको वीडियो की समझ लगी होगी। अगर फिर भी किसी को कुछ क्वेश्चंस है तो भाई आप मुझे कमेंट्स कर सकते हैं या Instagram पे मैसेज कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।